चाह कर भी अनुपमा नहीं कर पाएगी अपनी बेटी पाखी की मदद, नहीं बचा पाएगी पाखी को इस अधिक नाम के राक्षस से। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। अनुपमा को साफ साफ अब दिखाई देने लगा है कि पाखी किसी मुसीबत में है। पाखी का ये रूप जिसमें वो अपनी बातें छुपाती हुई दिखाई दे रही है, अनुपमा को हजम नहीं हो रहा। पाखी तो वो थी जो किसी भी मौके पे अपनी बात कहने पे हिचकिचाती नहीं थी, चाहे वो मम्मी को इंसल्ट करना हो, चाहे वो पापा की औकात दिखाना हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे अधिक से शादी करना हो। मगर आज पाखी बदली हुई है। पाखी का डर उसकी आंखों में दिख रहा है, मगर अनुपमा कुछ नहीं कर पा रही। चलिए चर्चा करते हैं। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। हमने, आपने, सबने अपने इर्द गिर्द, अपने घरों में ऐसे केसेस देखे होंगे, किसी की बहन, किसी की बेटी, किसी की सहेली, जिनके ऊपर ऐसा डोमेस्टिक वायलेंस होता है और आप चाहते हो कि हम उसकी मदद करें, मगर आप तब तक कुछ नहीं कर सकते हो जब वो इंसान खुद अपनी मदद नहीं करना चाहे, क्योंकि ये केसेस ही ऐसे होते हैं। कई बार मैंने भी कई केसेस में मेरे फ्रेंड्स जैसे कुछ हैं जिनके साथ ऐसा हुआ, खुद मैं उनके साथ पुलिस स्टेशन तक गई हूं, मगर जब वहां पे बात पहुंचती है और जब हस्बैंड थोड़ी देर के लिए पास में आता है तो वो फ्रेंड या जो भी आपका रिश्तेदार जो भी है वो पसीज जाता है और कहता है कि ये तो हमारा family मैटर है, हम पति पत्नी देख लेंगे। तो यहां पे कोई भी हो, चाहे वो अनुपमा हो, उनकी बोलती बंद ही हो जाएगी, क्योंकि ये एक सीमा है जिसके आगे कोई भी नहीं जाना चाहेगा। इसीलिए मैंने ये एग्जाम्पल दी है दोस्तों, ताकि और क्लैरिटी से पाखी की ये स्थिति हम आपसे शेयर कर पाए। पाखी ने जिस तरह पहले थप्पड़ का जवाब देने का सोचा था, जिसपे हमने बात भी की थी, वही सही डिसीजन था। वहीं पे पाखी कोई मैसेज दे सकती थी, मगर पाखी ने उस बात को हवा में कर दिया, अपनी ही बात को झुठला दिया। आज एक थप्पड़ पड़ा है, फिर एक जो है धक्का पड़ा है, फिर कुछ और हुआ है, चीजें टूटनी शुरू हो गई है, मतलब चीजों की जो शुरुआत हुई थी उससे वर्स चीजें होनी शुरू हो गई हैं। रोमिल ने सबके सामने बता दिया कि क्या कर रहा है अधिक। अनुपम और अनुज ने डिस्कस भी कर लिया कि कुछ तो गड़बड़ है।
मगर ये जो भी गड़बड़ है, जैसे भी है, पता भी चल जाए इनको, तब भी ये लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। अपने अपने तरीके से अधिक को समझाएंगे या चीजों को करेंगे या कोई धमकी देंगे या घर से निकल जाओ वगैरह वगैरह करेंगे, मगर इससे पाखी की सिचुएशन सुधरने वाली नहीं है। क्योंकि जो अधिक सामने है, जैसे कि रोमिल ने भी कहा, हम सब ने भी देखा, वो पीठ पीछे नहीं है अधिक। अधिक पीठ पीछे क्रिमिनल माइंडेड इंसान है जो अपने स्वार्थ के लिए किसी हद तक जा सकता है, किसी भी हद तक। आज उसको पाखी एक आंख नहीं भाती है दोस्तों। तो जब ऐसा कुछ मन में होता है तो आप हर वक्त उस इंसान को तोड़ने के लिए, उस इंसान को रुलाने के लिए अपने जो दिमाग के यंत्र है वो खुले रखते हैं। और सबके सामने अधिक की साइड लेके पाखी ने इस बात में मोहर लगा दी है कि नहीं नहीं, जैसा बरखा ने कहा, आज बात छुपा दी पाखी ने फिर से। जब मम्मी अकेली थी तब भी नहीं बताई, आज अनुज भी था, सब परिवार था, मगर तब भी पाखी ने कहा कि बरखा दीदी सही कह रही है। कमरे के अंदर का आर्गुमेंट है जो रोमिल ने देख लिया और रोमिल ये बोल रहा है। तो ये जो पूरा केस हमने देखा है ना दोस्तों, खैर at the end of the moment जब ये चीजें सॉर्ट आउट होंगी तब तो अनुपमा करेगी और बीच बीच में भी करेगी, मगर तब तक वो पूरी तरह से पाखी की हेल्प नहीं कर पाएगी, इस राक्षस को सामने नहीं ला पाएगी जो पाखी के साथ कर रहा है। ला भी दे तो भी पाखी उस पर पर्दा डाल देगी, क्योंकि पाखी जब तक नहीं चाहेगी अनुपमा पाखी को नहीं बचा पाएगी। और यहां जब भी ऐसी चीजें होंगी, आर्गुमेंट्स होंगे, पाखी अनुपमा को सीधा सीधा उसका सच भी बता देगी कि आप भी तो जब पापा ऐसा करते थे आपने भी तो कुछ नहीं कहा, आप कहां उनको छोड़ के चली गई, आपने तो तब छोड़ा जब पापा का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हुआ। मतलब कहने का आपने ये सब चीजें सही हैं, ये तोड़ फोड़, ये घर से निकालना, ये सब आपने सही है, तो मुझे भी करने दीजिए अपनी लाइफ में ये सब। मैं प्यार करती हूं अधिक से, चाहे वो जैसा भी है, आप बीच में मत पड़िए, ये सब भी कह सकती है पाखी, और और भी थप्पड़ खाने के लिए तैयार हो सकती है। तो ये सब देख के अनुपमा को डेफिनेटली दुख होगा जो पाखी कह रही है कि मैं अपनी मम्मी को और दुखी नहीं करना चाहती, मेरा घर टूटा तो मम्मी और दुखी हो जाएगी। तो उसके बाद उसको ये भी सोचना चाहिए कि अगर मैं अपने घर में अपनी मम्मी की छत्र छाया में जुल्म सहती हूं तो वो भी मम्मी को बड़े दुख से कम नहीं है। मगर बच्चे सोचते हैं, जैसे पाखी सोच रही है कि मैं ऐसा ही करके शायद कुछ अलग कर पाऊं, तो मगर ये बड़ी गलती है पाखी की। और यहाँ पे अनुपमा बहुत ज्यादा परेशान है क्योंकि वो नहीं कर पा रही है पाखी की कोई भी मदद, क्योंकि पाखी नहीं चाहती है। तो मेरा तो ये मानना है, बाकी आप भी बताइएगा आपका क्या कहना है इसके बारे में, कमेंट कीजिएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.